नमस्कार, आप देख रहे हैं prime tv, मैं हूं आपके साथ अब्दुल करीम। एक तरफ जहां यूपी सरकार पूरे यूपी को ओडीएफ घोषित करने की बात कहती है, तो वहीं दूसरी तरफ कई ऐसी जगह हैं जहां अभी तक शौचालय ही नहीं बने और बने भी हैं तो महज खानापूर्ति करके कागजों पर शौचालय निर्माण दिखा दिया गया है। ताजा मामला बाराबंकी के देवा ब्लॉक के शेषपुर गांव का है, जहां आप शौचालय का नजारा देखेंगे तो आप भी सिर पकड़ लेंगे। जी हां, यहां शौचालय तो बने हैं लेकिन कहीं गेट नहीं तो कहीं शौचालय के ऊपर छत नहीं है। तो एक तरफ जहां यूपी सरकार पूरे यूपी को ओडीएफ घोषित करने की बात कहती है, वहीं दूसरी तरफ कई ऐसी जगह हैं जहां अभी तक शौचालय ही नहीं बने और बने भी हैं तो महज खानापूर्ति करके कागजों पर शौचालय निर्माण दिखा दिया गया है। ताजा मामला आपके सामने है बाराबंकी के देवा ब्लॉक के शेषपुर गांव का, जहां आप शौचालय का नजारा देख रहे हैं कि किस तरह से जो इनके दरवाजे हैं वो टूटे हुए हैं और अंदर की हालत आप देख रहे हैं कि कितनी बुरी हालत है। तो देवा ब्लॉक के शेषपुर गांव का नज़ारा आप देख रहे हैं कि शौचालय कितनी बुरी तरीके से बनाए गए हैं और ये देखिए शौचालय की जगह कुछ और ही इस्तेमाल किया जा रहा है। इसमें तमाम शौचालय आपको ऐसे मिलेंगे जहां पर किसी ने लकड़ियों को उसमें भर दिया है। और हमारे संवाददाता रेहान वारसी जुड़ चुके हैं। रेहान, जिस तरह से योगी सरकार बड़े बड़े दावे करती है कि शौचालय निर्माण हमने कराया है, शौचालय दिए गए हैं, तो यहां तो कुछ और ही देखने को मिल रहा है। हमने कराया है, शौचालय दिए गए हैं।
बिल्कुल अब्दुल
रेहान, आपको आवाज आ रही है हमारी?
जी बिल्कुल अब्दुल, मैं बताना चाहूंगा देवा ब्लॉक का शेषपुर गांव है जहां पर शौचालय की जमीनी हकीकत देखी जा सकता है। prime tv की टीम आज यहां पर कवरेज करने पहुंची थी। तो ये दृश्य जो आप तस्वीरों में देख रहे हैं, ये स्वच्छ भारत मिशन का नजारा है कि एक तरफ सरकार वादे करती है स्वच्छ भारत मिशन के, वहीं दूसरी ओर यहाँ पर इस तरीके की हालत देखने को मिल रही है।
तो रेहान, वहां के जो प्रधान है उनसे आपने बात किया अगर, तो उन्होंने क्या कुछ कहा इस मामले पर?
अब्दुल, बताना चाहूंगा मौके पर जो प्रधान है उन्होंने कुछ बात नहीं करना चाहा, उनसे हमने संपर्क भी करना चाहा, उन्होंने कोई भी संपर्क नहीं किया। लेकिन जो साफ तौर पर जो गांव की तस्वीर निकलकर सामने आ रही है, जो विकास की चीजें निकल के आ रही हैं, तो देखने में ये साबित हो रहा है कि गांव के अंदर विकास के नाम पर सिर्फ खानापूर्ति की गई, चाहे वो शौचालय निर्माण की बात हो या फिर नाली या रोड खड़ंजे की बात हो। हालांकि जब हमने प्राथमिक विद्यालय का दृश्य देखा तो जो सरकार योजनाएं दे रही है, कायाकल्प योजना के तहत तमाम तरीके के स्कूलों के अंदर कार्य कराए जा रहे हैं, वैसा कुछ भी वहां पर देखने को नहीं मिला।
लेकिन रेहान, तस्वीरों में ये भी दिखा है कि जिनको शौचालय मिले हैं तो वो लोग उसका इस्तेमाल शौचालय के रूप में नहीं कर रहे हैं, उन्होंने अपने शौचालय में लकड़ियां भर रखी है और भूसा भी भर रखा है। तो आपने उन लोगों से कुछ पूछा कि आपको जो शौचालय मिला है तो आप उसका इस्तेमाल क्यों नहीं कर रहे हैं?
अब्दुल, शौचालय सिर्फ नाम मात्र के लिए बनाए गए हैं। शौचालय जब शौचालय निर्माण कार्य शुरू किया गया था तो ग्रामीणों को लग रहा था शौचालय हमारा बनेगा, लेकिन वहां पर जो दृश्य है वो अलग ही एक रूप लिए हुए है, क्योंकि जो शौचालय बनने थे, शौचालय तो बने हैं, सिर्फ कागजों में दर्ज है, सिर्फ दीवारें खड़ी कर दी गई हैं, लेकिन शौचालय के अंदर जो व्यवस्थाएं होनी चाहिए वो नहीं है। तो ग्रामीणों ने उसके अंदर जो अपना सामग्री है या लकड़ी की बात करें या कंडों की बात करें, वो उसमें रख रखा है।
अधिकारी वहां पर है, क्या उनकी नजर इन शौचालयों पर या इन गांव पर अभी तक नहीं पड़ी, या अगर पड़ी है तो उसको वो नजरअंदाज कर रहे हैं?
अब्दुल, अगर हम ग्राम विकास अधिकारी की बात करें तो पूर्ण रूप से ग्राम विकास अधिकारी की गांव के अंदर पूरी जिम्मेदारी होती है कि गांव के अंदर जो विकास कार्य हो रहे हैं उनका जायजा लिया जाए।
कि ग्राम विकास अधिकारी को prime tv ने फोन करना उनसे बात करने का प्रयास किया, उनको कॉल की गई थी, लेकिन उन्होंने prime tv का जो कॉल है वो कट कर दिया है। ये बड़ी खबर है। इससे साफ लग रहा है कि जो ग्राम विकास अधिकारी है वो इस मुद्दे से बचना चाह रहे हैं और जो अपना पल्ला है वो झाड़ना चाह रहे हैं। उन्होंने फोन कट कर दिया है। रेहान, जिस तरह से ग्राम विकास अधिकारी ने फोन कट कर दिया है तो क्या लगता है कि वो अपना बचाव कर रहे हैं?
बिल्कुल अब्दुल, जो ग्राम विकास अधिकारी होता है गांव की जिम्मेदारी होती है, ग्राम प्रधान की जिम्मेदारी होती है, ग्राम विकास अधिकारी की जिम्मेदारी होती है। लेकिन जब ये चीजें, ये तस्वीरें उजागर होती हैं तो जो अधिकारी होते हैं या ग्राम विकास अधिकारी होते हैं वो अपना पल्ला झाड़ते हुए नजर आते हैं। साफ तौर पे तस्वीरों में देखा जा सकता है गांव के अंदर कोविड-19 का सबसे बड़ा मुद्दा इस टाइम कोविड-19 का समय चल रहा है, साफ सफाई जो स्वच्छता है बहुत जरूरी है, लेकिन गांव के अंदर गांव वालों का साफ तौर पर कहना है कि सफाई कर्मचारी नहीं आते हैं, कोई भी सुविधाएं नहीं मुहैया कराई जा रही हैं।
अच्छा रेहान, चुनाव करीब आ रहा है, panchayat chunav करीब आ रहा है, तो क्या आपको लग रहा है कि उससे पहले जो यहाँ की व्यवस्थाएं हैं वो दुरुस्त हो जाएंगी?
अब्दुल, अगर देखा जाए तो प्रधानी का जो कार्यकाल है वो काफी टाइम पहले ही समाप्त हो चुका है, पूर्व में समाप्त हो चुका है। अब जो इसके इंचार्ज है वो एडीओ Panchayat हैं। और अगर हम बात करें, हमने जब जनता से बात करनी चाहिए, हमने उनसे पूछा भी तो उन्होंने साफ तौर पे कहा कि प्रधान सिर्फ चुनाव के टाइम पे आते हैं, उसके बाद जनता के ऊपर जनता किस दुख दर्द से गुजर रही है, गांव के अंदर क्या हो रहा है, इससे प्रधान को कोई मतलब नहीं है। 5 साल हो गए हैं, प्रधान जी गांव के अंदर नहीं दिखाई पड़े हैं। तो साफ तौर पे इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि जब जो प्रधान होता है जनता का जनप्रतिनिधि होता है, जनता के सुख दुख में या विकास में हर चीज में एक अहम भूमिका रहती है ग्राम प्रधान की, तो वो उस चीज से बचते हुए हमेशा नजर आते हैं। साफ तौर पे एक तरफ सरकार दावे करती है विकास के नाम पे, तरह तरह की योजनाएं लाती है, तरह तरह के फंड लाते हैं, तो वहीं कहीं दूसरी ओर जो है जो अधिकारी हैं उन चीजों को पलीता लगाते हुए नजर आते हैं।
रेहान, कुछ दिन पहले मैं भी गया था सीतापुर, वहां का मैंने जो जायजा लिया था कई गांवों का, और वहां पर कई गांव ऐसे मिले थे जहां पर शौचालय तो बने हैं लेकिन वहां के लोग कह रहे थे कि उनके अकाउंट में पूरा पैसा नहीं आता है, इसी वजह से वो अच्छे से शौचालय निर्माण वो नहीं करा पाते हैं। और अगर प्रधान कराते भी हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ जो खराब मटेरियल है उसका इस्तेमाल करते हैं। तो क्या यहाँ भी ऐसा कुछ देखने को आपको मिला है?
अब्दुल, बिल्कुल साफ तौर पे अगर हम निर्माण की बात करें तो एक जो लाभार्थी थे उनके अकाउंट में पैसा आना था, लेकिन यहाँ दूसरी ओर ये नजारा जो देखने को मिल रहा है, यहाँ पे जो प्रधान हैं उन्होंने खुद शौचालय बनवाए हैं, लाभार्थी को एक भी रुपए अकाउंट में नहीं गए हैं और जो शौचालय है वो प्रधान ने खुद बनवाए हैं। तो इससे साफ तौर पे लगता है कि कहीं ना कहीं शौचालय के नाम पे खानापूर्ति की गई है। शौचालय जो बने भी हैं तो लंबे समय तक टिक नहीं पा रहे हैं। और अगर अधिकारी से इस चीज पे बात करना चाहो तो अधिकारी का सीधा जवाब रहता है कि शौचालय बने तो है, जब उसकी देख रेख नहीं की जाएगी तो वो गिर ही जाएंगे। और अगर सूत्रों की माने तो जो गांव वालों का कहना है, सूत्रों की अगर माने तो गांव वालों का कहना है साफ तौर पे कि गांव के अंदर विकास के नाम पे सिर्फ पैसा निकाला गया है, जो बजट पे जो पैसा आया है वो पैसा निकाला गया है, चाहे वो नाली निर्माण की बात हो, रोड खंजे की बात हो, इस तरीके की चीजें गांव वालों ने बताई हैं।
धन्यवाद रेहान आपका जुड़ने के लिए हमारे साथ। तो रेहान थे ये हमारे संवाददाता जो जानकारी दे रहे थे कि किस तरह से प्रधान ने भ्रष्टाचार किया है इस गांव में और इस गांव की जनता के साथ किस तरह से धोखेबाजी की गई है। तस्वीरें आप देख रहे हैं कि किस तरह से जो गंदगी है नालियों में वो जमा है, नाली भी जिस तरह बननी चाहिए वो भी नहीं बनी है। चुनाव का समय करीब आ गया है और जो प्रधानों का जो कार्यकाल है वो भी खत्म हो चुका है। बस कुछ ही महीने बाद चुनाव होने हैं और इन 5 सालों में भी गांव का विकास जिस तरह से होना चाहिए उस तरह से नहीं हो पाया है। अब देखना यही होगा कि क्या अगला जो कार्यकाल होगा प्रधानों का, उस कार्यकाल में इस गांव का विकास कितना होगा। और रही बात शौचालय की, तो शौचालय निर्माण का जो मामला है वो सिर्फ इसी गांव का नहीं है, तमाम गांव अगर आप जाएंगे तो वहां देखेंगे आप कि शौचालय निर्माण में जबरदस्त तरीके से जो धोखेबाजी है वो की गई है। तो अभी आपको हम बाराबंकी के देवा ब्लॉक के शेषपुर गांव का नज़ारा आपको हम दिखा रहे थे कि किस तरह से प्रधान ने वहां पर भ्रष्टाचार किया है। फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए prime tv.